अरे भाई जल्दी करो, हो गया हो गया मेकअप। आज हम लोग जा रहे हैं हम लोग के घर के लिए एक नया FRIDGE लेने। आज का वेदर बहुत अच्छा है। सोनाली काफी टाइम से बोल रही थी एक FRIDGE लेगी, FRIDGE लेगी, एंड फाइनली ये साउथ कोलकाता का IFB पॉइंट है जहां पर हम लोग देखने वाले IFB के कुछ इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट्स। जी हाँ, उनके शोरूम में खाली FRIDGE नहीं और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स मिलता है, तो वो सब तो देखेंगे, उसके बाद आप लोगों को दिखाएंगे कौन सा FRIDGE हम लोग लेने वाले हैं। यह स्टोर मस्त बना है, मम्मी आएगी तो यहाँ पर सब कुछ खरीद लेगी। <laughs> सोनाली भी ऐसे देख रही है, मतलब सब कुछ उसको चाहिए।
हाँ।
Actually, IFB is known for their good quality products and they are manufacturing home appliances for a very long time.
ये वाला बहुत अच्छा है।
And they are very good at manufacturing like washing machines, micro ovens, उसके साथ साथ डिश वॉशर, ये IFB का बहुत सारा हिट प्रोडक्ट है। उसके अलावा भी IFB के आपके बहुत सारे प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे स्टोर पे।
हाँ।
एंड IFB स्टोर में आने का एक सबसे बड़ा फायदा क्या है, आप हर एक प्रोडक्ट को इंडिविजुअली अच्छे से चेक कर सकते हैं, कैसे उसका ऑपरेशन है वो आप चेक कर सकते हैं।
हम्म।
यहाँ पर एक्सपर्ट्स है वो आपको एग्जैक्टली बताएंगे कि ये प्रोडक्ट आपके घर के लिए सही है कि नहीं। एंड और एक चीज मैं नोटिस कर रहा था IFB products के अंदर, they are manufacturing products based on Indian condition and Indian जो यूजर है उनके प्रोस्पेक्टिव के ऊपर बेस करके वो लोग प्रोडक्ट्स बनाते हैं।
हम्म।
उनके वॉशिंग मशीन्स काफी हाई क्वालिटी होते हैं, even they launched ACs too. And washing machine के ऊपर आप जैसे देख पाएंगे, it comes with a 4 year comprehensive warranty, उसके साथ साथ 10 साल का वारंटी मिलता है on motor. And look at the design. Even मैं तब से आके चेक कर रहा था, मम्मी बार बार बोल रही थी कि बर्तन धोने में बहुत दिक्कत होता है, तो मैं सोच रहा था डिश वॉशर के बारे में भी। एंड IFB के डिश वॉशर्स का क्वालिटी मैं अभी चेक कर रहा था, this are very high quality products. तो कौन सा वाला लेना है?
This one.
So finally we have decided to buy this one. ये है IFB का एकदम latest launch which is AI smart refrigerator. ये डुअल डोर रेफ्रिजरेटर है, comes with 285 litres of capacity. और एक चीज मैं आपको छोटा चीज इंफॉर्मेशन दे दूं, uh, 2023 से पहले जितने भी रेफ्रिजरेटर लॉन्च हो रहा था एंड वहां पर जो अब आप स्टार रेटिंग देखते हैं, यहाँ पर एक्चुअली ग्रॉस कैपेसिटी लिखा हुआ होता था, लेकिन नेट कैपेसिटी नहीं होता था। लेकिन अभी 2023 के बाद से जितने भी FRIDGE लॉन्च हो रहे हैं वहां पर आपको नेट कैपेसिटी स्टार रेटिंग के नीचे ही दिखाई देगा। For an example, this fridge is having 306 litre of gross capacity, लेकिन इसका जो नेट कैपेसिटी है विच इज 285 लीटर। ये FRIDGE 3 स्टार रेटिंग के साथ आता है एंड उसके साथ साथ E-TECH पावर्ड बाई है, मतलब extraordinary टेक्नोलॉजी यहाँ पर आपको मिलेगा। सराउंड कूलिंग है, स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन है, auto connect to home inverter, this option is also available है, इनबिल्ट डिओडराइजर है, that is very good. And यहाँ पर 10 साल का आपको कंप्रेसर के ऊपर वारंटी मिलता है एंड 1 साल का आपको कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी भी मिलता है। FRIDGE के बाहर भी आपको FRIDGE का हाईलाइटिंग फीचर देखने को मिलेगा, starting from the DUO CONVERTIBLE FF, उसके साथ साथ सराउंड कूलिंग है, 360 यूनिफॉर्म कूलिंग यहाँ पर देखने को मिलता है। Apart from that metal cool technology available है, स्पेस मैक्स है, फास्टर आइस है, एंड Freezer LED light भी यहाँ पर दिया गया जो काफी रेयर है। ये रहा इस FRIDGE का स्मार्ट कंट्रोल पैनल एंड ये काफी बड़ा पैनल है एंड यहाँ पर आप अपने FRIDGE को अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं। फॉर एन एग्जांपल, सबसे पहले यहाँ पर वाईफाई है, चाइल्ड लॉक है, स्मार्ट सेंस टेक्नोलॉजी, तो यहाँ पर LED Light के माध्यम से आपको पता चल जाएगा कौन से मोड में ये है। उसके बाद यहाँ पर आपको मोड सेलेक्ट का एक ऑप्शन मिलता है। फॉर एन एग्जाम्पल, अभी है यहाँ पर Auto Cool मोड में, उसके बाद यहाँ पर चला जाएगा Turbo Freeze, उसके बाद है Turbo Cool, ice cream, mild fridge and उसके बाद है पावर सेविंग मोड। एंड अगर आप चाहते हो तो यहाँ पर टेम्परेचर कंट्रोल भी कर सकते हैं। तो ये सभी चीज़ यहाँ पर आपको मिल जाएगा on this control panel. And यहाँ पर आपको हल्का सा एक बीप साउंड में मिलेगा जब भी आप इसको प्रेस करेंगे, उससे आपको पता चल जाएगा कैसे ये ऑपरेट हो रहा है। तो ये वाला मुझे लगता है काफ़ी एक बढ़िया एड ऑन है एक FRIDGE के अंदर, बाहर से ही आप इसको अच्छे से कंट्रोल कर पाएंगे। FRIDGE का एक चीज़ मेरे को बहुत बढ़िया लगा, that is A I smart camera. जल्दी से इधर आइए, मैं आपको दिखाता हूँ। अगर आप FRIDGE के अंदर जाते हैं, अंदर यहाँ पर आपको एक ए आई स्मार्ट कैमरा देखने को मिलेगा। This is the A I smart camera. अभी ये ए आई स्मार्ट कैमरा क्या काम करता है, let me show you. Most of the time क्या होता है, हम लोग भूल जाते हैं हमारे FRIDGE के अंदर क्या सामान पड़ा है या फिर क्या सामान हम लोगों को सुपरमार्केट से लाना है। ये हम लोगों के साथ हमेशा होता है। सोनाली हमेशा बोलती है कि ये लाना है वो लाना है, लेकिन उसको खुद को पता नहीं होता कि FRIDGE के अंदर क्या है। तो ये पर्पस या फिर ये जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने के लिए यहाँ पर एक स्मार्ट एआई कैमरा दिया गया है। Let me show you how you can use this camera. IFB का जो स्मार्ट ऐप है वो आपके स्मार्टफोन में डाउनलोड करना पड़ेगा आपके प्ले स्टोर से या फिर एप्पल जो भी आपका फोन है। उसके बाद उसको आप कनेक्ट कर सकते हैं आपके स्मार्ट FRIDGE से वाया वाईफाई। जब आप कनेक्ट कर लेंगे, जब आप सेटअप पूरा कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद जब भी जितना बार भी आप ये डोर खोलेंगे ऐसे, यहाँ पर जो स्मार्ट कैमरा है ये डोर मतलब बेसिकली डोर के अंदर हम लोग जैसे कोल्ड ड्रिंक्स या फिर जो भी हम लोग का जरूरी सामान वो रखते हैं, उसका एक फोटो कैप्चर करके आपके ऐप के अंदर सेव कर लेगा। तो इससे फायदा क्या होगा, जब भी आप सुपरमार्केट या फिर कहीं पर भी जाते हैं आपको FRIDGE खोल के देखने का जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली वो ऐप खोल के चेक कर सकते हैं कि लास्ट टाइम जब आप FRIDGE खोला था FRIDGE के अंदर क्या-क्या सामान था। तो मुझे लगता है ये एक बहुत बढ़िया फीचर है एंड ये हम लोगों का बहुत सारा प्रॉब्लम सॉल्व भी करने वाला है। तो ये फीचर मुझे बहुत बढ़िया लगा। इस FRIDGE में seven in one cooling mode दिया गया है। चलिए एक एक करके मैं आपको बताता हूँ क्या क्या कूलिंग मोड है। सबसे पहला जो मोड है which is Auto Cool mode. अगर आप Auto Cool मोड में रख देखते हैं, FRIDGE अपने हिसाब से इसका जो टेम्परेचर है वो सेट करेगा, कम चाहिए ज्यादा चाहिए, वो अपने हिसाब से ऑटोमेटिकली काम करेगा। नेक्स्ट जो ऑप्शन है which is the Turbo Freeze mode. Turbo Freeze mode पे क्या होता है, अगर हम लोग को जल्दी जल्दी आइस चाहिए तब आप Turbo Freeze मोड को एनेबल कर सकते हैं, तब आपको जल्दी आइस क्यूब्स मिल जाएगा। जो मोड है which is the Turbo Cool mode. अगर आपके घर में पार्टी है, कोल्ड ड्रिंक्स या फिर कोई भी बेवरेज अगर आप थोड़ा जल्दी ठंडा करना चाहते हैं तब आप इस Turbo Cool मोड को इनेबल कर सकते हैं। नेक्स्ट जो ऑप्शन है जिसको बोला जाता है मेल्ट Freezer, ये वाला जो ऑप्शन है मेरे मम्मी के लिए सबसे ज्यादा यूजफुल है, क्योंकि क्या होता है हम लोग जब Freezer में कोई भी सामान रखते हैं उसके बाद उसको तुरंत निकाल के हम लोग पका नहीं सकते क्योंकि वो एकदम फ्रीज हो जाता है, तो उसको काफी टाइम बाहर रखना पड़ता है नॉर्मल टेम्परेचर में, उसके बाद हम लोग उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है फॉर एन एग्जाम्पल रात में आपने चिकन रख दिया फिर फिश रख दिया, सुबह उठ के आपको पकाना है, आप जो मिल्क Freezer ऑप्शन है उसको एनेबल कर सकते हैं। उससे क्या होता है, वो जो सामान है वो तो ठंडा रहेगा लेकिन वो एकदम फ्रीज नहीं होगा। उससे क्या होगा, आप FRIDGE से निकाल के डायरेक्टली उसको पका सकते हैं। तो मुझे लगता है ये वाला ऑप्शन बहुत यूजफुल होने वाला है बहुत सारे घर के लिए। नेक्स्ट जो ऑप्शन है which is the ice cream mode. अभी आइसक्रीम मोड में क्या होता है, अगर आपके घर में पार्टी है या फिर आइसक्रीम को आप जल्दी जल्दी जमाना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं। क्या होता है, मेरे घर पे तो आइसक्रीम बहुत सारा हम लोग बनाते हैं घर में ही, तो वो सब चीज के लिए ये आइसक्रीम मोड काफी ज्यादा यूजफुल होने वाला है। The next option is the power saver mode. ये मोड कब काम में आता है, जब हम लोग थोड़ा बहुत वेकेशन में जाते हैं लेकिन FRIDGE तो हम लोग बंद नहीं कर सकते, उसके वजह से हम लोग ये पावर सेवर मोड को ऑन करके रख सकते हैं। तो FRIDGE अपने हिसाब से आपके अंदर का जो सामान है उसको कूल करेगा एंड जब कूलिंग का जरूरत नहीं तब ऑटोमेटिकली वो पावर कट कर देगा। तो इससे क्या होता है, आपका जो पावर कंजम्पशन काफी कम होगा। एंड फाइनली जो ऑप्शन आता है which is the temperature set mode. अगर आप चाहते हैं तो खुद से भी टेम्परेचर को सेट कर सकते हैं, मतलब कितना टेम्परेचर आपको चाहिए FRIDGE के अंदर अपने हिसाब से सेट करके रख सकते हैं। That option is also available है। तो ये है total seven in one multi mode. चलिए थोड़ा बहुत Freezer के अंदर घुसते और आपको दिखाते हैं। अभी जो है मतलब IFB ने एक चीज काफी अच्छा काम किया है, स्पेस के मामले में उन्होंने स्पेस मैनेजमेंट बहुत अच्छा किया है। यहाँ पर सबसे पहले आपको सराउंड कूलिंग टेक्नोलॉजी देखने को मिलता है एंड यहाँ पर एंटी बैक्टीरियल शील्ड भी दिया गया है विच इज वेरी गुड. क्योंकि क्या होता है, Freezer में हम लोग जो सामान रखते हैं जनरली फ्रोजन फूड या फिर ये सब चीज रखते हैं, तो वो सही से रहे या फिर लंबे टाइम तक हम लोग उसको प्रिजर्व करके रख सके, उसके वजह से ये सब चीज दिया गया है। इसका जो आइस ट्रे है इसको आप आराम से रिमूव कर सकते हैं, रिमूव करके नीचे भी रख सकते हैं। उससे क्या होता है, आपका जो Freezer का जो एरिया है वो आपका काफी बढ़ जाएगा, मतलब ज्यादा चीज आप Freezer में रख सकते हैं। अभी ये जो आइस ट्रे है अगर आप ध्यान से देखेंगे यहाँ पर आपको ट्विस्ट मैकेनिज्म है, ऐसा आप इसको ट्विस्ट कर सकते हैं, करने के बाद नीचे से यहाँ पर आप आइस निकाल सकते हैं। तो मुझे ये फीचर काफी बढ़िया लगा, स्पेशली ये रिमूवेबल है। उससे क्या होता है, इसको आप कभी अगर आपको बर्फ नहीं जमाना है आप इसको आराम से कहीं दूसरी जगह पर रख सकते हैं, बर्फ जमाने की जरूरत नहीं, तो यहाँ पर आपको ज्यादा स्पेस मिल जाएगा। और एक जो सबसे अच्छा चीज मेरे को लगा वो है ये LED Light जो Freezer के अंदर दिया गया है। इसके मामले में IFB ने काफी अच्छा ध्यान दिया है। यहाँ पर अगर आप डोर देखते हो, यहाँ पर जो बॉटल्स है यहाँ पर अप टू 2 टू 2.5 लीटर आप बॉटल्स यहाँ पर रख सकते हैं। पहले जो ऑप्शन नहीं था, इवन मेरे घर में जो FRIDGE है अभी एग्जिस्टिंग FRIDGE है उसमें हम 1 लीटर से ज़्यादा बॉटल नहीं रख सकते, लेकिन यहाँ पर आप 2 लीटर का बॉटल रख सकते हैं। तो स्पेस मैनेजमेंट अगर देखा जाए यहाँ पर काफ़ी अच्छा काम किया गया है IFB के तरफ से। तो अगर आप ज़्यादा चीज़ यहाँ पर कैप्चर, फॉर एन एग्जाम्पल हम लोग 2 लीटर का तो पेप्सी या फिर कोल्ड ड्रिंक्स कुछ भी चीज़ हम लोग हमेशा लाते हैं, वो सब चीज़ यहाँ पर आप आराम से स्टोर कर पाएंगे। यहाँ पर स्पेस के मामले में काफी अच्छे से ध्यान दिया गया है IFB की तरफ से। यहाँ पर स्पेस मैक्स दिया गया है एक्स्ट्रा 170 mm तक का आपको स्पेस मिलता है। एंड मैं जिसके बारे में बता रहा था वो है ये जो ग्लास प्लेट्स दिया गया है, यहाँ पर टोटल चार दिया गया है, मैक्सिमाइज किया गया इस जगह को। एंड यहाँ पर ये जो ग्लास है ये काफी स्ट्रॉन्ग एंड सेफ भी है एंड ड्यूरेबल भी है, मतलब आप काफी लंबे टाइम तक ये सब ग्लास को इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे घर में ऑलरेडी दो बार टूट चुका है, लेकिन यहाँ पर मैंने जो ग्लास का क्वालिटी देखा वो काफी अच्छा है in compare to the other brand. इसके अंदर अगर देखा जाए यहाँ पर आपको मेटल कूल टेक्नोलॉजी दिया गया है, यहाँ पर एक मेटल शीट भी इस्तेमाल किया गया। उससे क्या होता है आपका जो कूलिंग का लॉन्जिविटी है ज्यादा टाइम तक रहता है। तो ये ऑप्शन भी इस FRIDGE के अंदर अवेलेबल है। तो चलिए अभी बात करते हैं सराउंड कूलिंग टेक्नोलॉजी के बारे में। पर सराउंड कूलिंग टेक्नोलॉजी दिया गया, चारों तरफ से यहाँ पर सराउंड कूल का यहाँ पर वेंट्स मिलता है आपको। उससे क्या होता है चारों तरफ से सिमिलर काइंड ऑफ कूलिंग आपके जितने भी FRIDGE के अंदर रखे हुए सामान उसके अंदर जाएगा, उससे कूलिंग काफी बेहतर होता है। एंड हर वो एक चीज जो FRIDGE के अंदर रहता है वो सही से सेम टेम्परेचर में कूल होता है। एक चीज मैं हमेशा नोटिस करता हूँ, मेरे घर में भी ऐसा होता है कि एक FRIDGE आप ज्यादा टाइम इस्तेमाल करते हैं, FRIDGE के अंदर काफी स्मेल हो जाता है। तो वो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करने के लिए IFB ने क्या किया है, FRIDGE के अंदर दिया है एक Smart Deodorizer. ये Smart Deodorizer क्या करता है, एक्चुअली ये ब्लू लाइट काफी बढ़िया लग रहा है। एंड ये Smart Deodorizer क्या करता है, आपके FRIDGE का जो स्मेल है या फिर जो भी खराब चीज़ है उसको ऑटोमेटिकली रिफ्रेश कर देता है। तो आपका जो FRIDGE है एंड FRIDGE के अंदर का जो सामान है काफी लंबे टाइम तक काफी फ्रेश रहता है, विदाउट स्मेल ही रहता है। इस FRIDGE के अंदर Auto Connect Home Inverter भी है। इसमें क्या होता है, फॉर एन एग्जाम्पल कभी अगर पावर कट हो जाता है तो आपको अलग से कुछ ऑन ऑफ करने का जरूरत नहीं, ये जो FRIDGE है ऑटोमेटिकली आपके घर के इन्वर्टर से कनेक्ट हो जाएगा, जिससे क्या होता है आपको कंटिन्यूसली मतलब साइमल्टेनियसली आपको पावर मिलता रहेगा और आपका जो ऑपरेशन है मतलब FRIDGE का जो ऑपरेशन है वो कंटिन्यूसली चलता रहेगा। तो सोनाली कैसा लगा FRIDGE?
बहुत अच्छा लगा, फीचर्स बहुत सारा है, काफी अच्छा है और कलर तो बहुत अच्छा लगा।
हाँ, कलर मेरे घर के साथ से एक्चुअली काफ़ी अच्छा मैच हो जाएगा इनफैक्ट।
एकदम।
एंड uh, मुझे भी जो ऑप्शंस है एक्चुअली FREEZER के अंदर वो काफ़ी अच्छा लगा, स्मार्ट फीचर है एंड जो स्मार्ट एआई कैमरा फीचर है वो भी काफ़ी अच्छा लगा। So definitely we have finalize this FRIDGE. And उसके साथ साथ मैं ये जो IFB पॉइंट पे आया, यहाँ पर चारों तरफ घुमा या फिर दूसरे उनके जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स है वो जो देखा वो काफ़ी अच्छा लगा। हालांकि I have been using IFB products for a very long time, we are using IFB uh, microwave for a very long time, and as I said they are very good in terms of washing machines, uh, dishwasher and kitchen appliances, setups, ऐसे बहुत सारी चीज़ आपको IFB appliances के अंदर मिल जाएगा। एंड रिसेंटली अगर देखा जाए IFB ने एक नया प्लांट भी, uh, I think, uh, put किया है विच इज इन महाराष्ट्र, जहां पर वो लोग डेडिकेटेडली Refrigerator बना रहे हैं। एंड आप अधिक जानकारी के लिए WWW.IFBAPPLIANCES.COM में जा सकते हैं, वहां पर आपको और भी बहुत सारे प्रोडक्ट एंड फीचर्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। एंड ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में तो IFB products काफी सालों से अवेलेबल है। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो डेफिनेटली कमेंट करके बताना। उसके साथ साथ you can follow me on Twitter, Facebook and surely on Instagram, which is Instagram से datadock 15। तो इस वीडियो में अभी तक लेते हैं। This your host Amit signing off from Datadock. Hope to see you in my next video. Bye bye.